सब्सक्राइब करें Pakistani Drama Sins चैनल को और दबाएं इस बेल के आइकन को ताकि आप हमारी वीडियो देखें सबसे पहले। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको ये बता दूं, ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ आपके एंटरटेनमेंट के लिए होती है, ना कि किसी एक्टर या डायरेक्टर की बुराई करने के लिए, इसलिए इस वीडियो को ज़्यादा दिल पर ना लें। Thank you. इस सीन में हैदर जब डॉक्टर के पीछे जा रहा होता है तब इसके ये वाले हाथ में कोई भी मोबाइल नज़र नहीं आता, लेकिन जैसे हैदर चलकर अंदर आता है तो इसके हाथ में ये मोबाइल जादू से आ जाता है।
जादू।
दिल नशीन जब हैदर की माँ के साथ यहाँ पर बैठी होती है तब ये वाला कुशन सोफे के कॉर्नर पर पड़ा होता है, फिर एकदम से बिना हाथ लगाए वो कुशन अपने आप चलकर सोफे के सेंटर में आ जाता है। और पहले आंटी के सर के नीचे ये ब्लू कलर का तकिया पड़ा होता है और फिर जब हैदर यहाँ पर आता है तो आंटी के सर के नीचे वाइट कलर का तकिया पड़ा हुआ नजर आता है।
दोबारा जादू।
हैदर जब दिल नशीन के पास आता है तब दिल नशीन के मोबाइल पर टाइम तीन बज के तैंतीस मिनट हो रहा होता है और फिर जब दिल नशीन चलकर हैदर के पास आती है तो इसके मोबाइल पर टाइम दो बज के बतालीस मिनट हो रहा होता है। ये टाइम आगे जाने के बजाय उल्टा पीछे आ जाता है। महमल रिदा से फ़ोन पर बात करने के बाद जब यहाँ पर बैठी होती है तब इसके ये वाले हाथ में कोई भी घड़ी नज़र नहीं आती, लेकिन जैसे महमल चलकर हैदर के पास आती है तो इसके हाथ में ये घड़ी पता नहीं कहाँ से आ जाती है।
I don't know.
और यहाँ पर हैदर जब अपने रूम के अंदर आता है तब इसके ये वाले हाथ में कोई भी घड़ी नज़र नहीं आती है और फिर जब हैदर चलकर अपनी माँ के पास पहुँचता है तो इसके हाथ में ये घड़ी जादू से आ जाती है। रिदा जब यहाँ पर हमज़ा के साथ बात कर रही होती है तब इसके ये वाले हाथ में कोई भी चीज़ नज़र नहीं आती, लेकिन जैसे रिदा चलकर दिल नशीन के पास आती है तो इसके हाथ में ये बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं। जब ये आंटी रिदा से बात करने के बाद यहाँ पर खड़ी होती है तब ये वाला लैंप फोटो फ्रेम के बिल्कुल नीचे पड़ा होता है, लेकिन जैसे ही कैमरा जूम लेता है तो बिना हाथ लगाए वो लैंप अपने आप चलकर फोटो फ्रेम की साइड पर आ जाता है। भाई लोग, वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक, कमेंट और शेयर कर दो। ऐसी वीडियो मजीद देखने के लिए Pakistani Drama Sins चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।